राधे राधे फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो प्रेम से बोलिए, गणेश जी भगवान की जय। आज विवाह पंचमी है, इस उपलक्ष्य में यह कहानी आज मैं बता रही हूँ। एक समय की बात है, भगवान विष्णु का विवाह माता लक्ष्मी जी के साथ निश्चित हो गया। विवाह की तैयारी होने लगी। सभी देवताओं को निमंत्रण भेजे गए, परंतु गणेश जी को निमंत्रण नहीं दिया गया। उसके पीछे कारण जो भी रहा हो, अब भगवान विष्णु जी के बारात जाने का समय हो गया। सभी देवता अपनी पत्नियों के साथ विवाह समारोह में आए। उन सबने देखा कि गणेश जी कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं। तब सभी चर्चा करने लगे कि क्या गणेश जी को न्योता नहीं दिया गया या स्वयं गणेश जी ही नहीं आए। सभी को इस बात पर आश्चर्य होने लगा। तो सबने विचार किया कि विष्णु भगवान से ही इसका कारण पूछा जाए। विष्णु भगवान से पूछने पर उन्होंने कहा कि हमने गणेश जी के पिता भोलेनाथ भगवान महादेव को न्योता दिया है। यदि गणेश जी अपने पिता के साथ आना चाहते हैं तो आ जाते, अलग से न्योता देने की आवश्यकता भी नहीं थी। दूसरी बात यह है कि उनको सवा मन मूंग, सवा मन चावल, सवा मन घी और सवा मन लड्डू का भोजन दिन भर में चाहिए। यदि गणेश जी नहीं आएंगे तो कोई बात नहीं, दूसरे के घर जाकर इतना खाना पीना भी अच्छा नहीं लगता। इतनी बात कह ही रहे थे कि किसी ने एक ने सुझाव दिया कि यदि गणेश जी आ भी जाएं तो उनको द्वारपाल बनाकर बैठा देंगे और कह देंगे कि आप तो चूहे पर बैठकर धीरे धीरे चलोगे तो बारात से बहुत पीछे रह जाओगे। यह सुझाव भी सबको पसंद आ गया तो विष्णु भगवान ने भी अपनी सहमति दे दी। होना क्या था, इतने में ही गणेश जी वहां आ पहुँचे। उन्होंने को समझा बुझाकर घर की रखवाली करने के लिए छोड़ दिया और बारात चल दी। तब नारद जी ने देखा कि गणेश जी तो दरवाजे पर ही बैठे हुए हैं, तो वे गणेश जी के पास गए और रुकने का कारण पूछा। गणेश जी कहने लगे कि विष्णु भगवान ने मेरा बहुत अपमान किया है। नारद जी ने कहा कि आप अपनी मूषक सेना को आगे भेज दें तो वह उनके आगे का रास्ता खोद देगी, जिससे उनके वाहन धरती में धंस जाएंगे। तब आपको सम्मान पूर्वक बुलाना पड़ेगा। अब तो गणेश जी ने अपनी मूषक सेना को जल्दी से आगे भेज दिया और सेना ने जमीन पोली कर दी। तब बारात वहाँ से निकली तो रथों के पहिए धरती में धंस गए। सबने लाख कोशिश की परंतु पहिए नहीं निकले। सभी ने अपने अपने उपाय किए परंतु पहिए तो फिर भी नहीं निकले, बल्कि जगह जगह से टूट भी गए। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए। तब नारद जी ने कहा कि आप गणेश जी को अपने साथ लेके नहीं आए, आप लोगों ने गणेश जी का अपमान करके अच्छा नहीं किया। सभी देवताओं ने संकट से उबरने का उपाय पूछा। तब नारद जी ने कहा कि आप सम्मान पूर्वक गणेश जी को बुलाएं तो आपका कार्य सिद्ध हो सकता है और यह संकट भी टल सकता है। शंकर भगवान ने अपने दूत नंदी को भेजा और वे गणेश जी को लेकर आ गए। गणेश जी का आदर सम्मान के साथ पूजन किया गया। तब कहीं रथ के पहिए निकले। अब रथ के पहिए तो निकल गए, पर वो टूट गए, उन्हें सुधारने कौन आता। तब खाती को बुलाया गया। खाती ने अपना कार्य शुरू करने से पहले श्री गणेशाय नमः कहकर गणेश जी का वंदन मन ही मन किया। तो देखते ही देखते खाती ने सभी पहियों को ठीक कर दिया। तब खाती कहने लगा कि हे देवतागण, आप सबने पहले गणेश जी को नहीं मनाया होगा और ना ही उनका पूजन किया होगा, इसलिए तो आपके साथ यह संकट आया है। हम तो मूर्ख हैं, अज्ञानी हैं, फिर भी सबसे पहले गणेश जी को पूजते हैं, उनका ध्यान करते हैं। आप लोग तो देवतागण हैं, फिर भी आप गणेश जी को कैसे भूल गए। अब आप सभी भगवान गणेश जी की जय जयकार बोलकर जाएं और आपके सब काम बन जाएंगे और कहीं संकट भी नहीं आएगा। तब सभी देवतागण गणेश जी की जय जयकार बोलते हुए बारात वहां से चल दी और भगवान विष्णु का विवाह माता लक्ष्मी के साथ संपन्न हो गया और सब सकुशल घर लौट आए। हे गणेश जी महाराज, जैसे आपने भगवान का कार्य सिद्ध किया वैसे ही हम सभी का कार्य सिद्ध करना। तो प्रेम से बोलिए गणेश जी भगवान की जय। राम का विवाह जनकपुरी में मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की पंचमी को संपन्न हुआ था। सीता स्वयंवर में भगवान श्री राम ने धनुष तोड़ा था और उनके बाद जनक जी द्वारा अयोध्या में दूत भेजा गया। तब भगवान दशरथ बारात लेकर जनकपुरी आए। उसके बाद विवाह तय हुआ और वह विवाह पंचमी तिथि को संपन्न हुआ था। इसलिए अवध में और जनकपुरी में विवाह पंचमी का महोत्सव बड़े धूमधाम से प्रत्येक मंदिर में मनाया जाता है। इस प्रकार राम भगवान के भक्तगण की बारात के रूप में जगह-जगह जुलूस भी निकालते हैं। तो प्रेम से बोलिए सीतापति रामचंद्र की जय।